नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel home science में, जिसमें मैं आज आप सभी को पढ़ाने वाली हूँ बी.ए.द्वितीय वर्ष का प्रथम प्रश्न पत्र आहार एवं पोषण का मौलिक सिद्धांत। जैसे कि मैंने पहले वीडियो में अपलोड किया था आहार एवं पोषण के इतिहास के बारे में, और मैं आज उसी से, उसी यूनिट से लेकर आई हूँ कुछ प्रश्न जो शॉर्ट में है और इम्पोर्टेंट है। इसलिए बच्चों ध्यान से पढ़ें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट अवश्य करें और वीडियो शेयर करें अपने दोस्तों में, जिससे उनको भी इसका लाभ मिल सके। और बच्चों ध्यान से पढ़ें। देखते हैं बच्चों, प्रश्न आप सब देख पा रहे हैं स्क्रीन पर। आहार नियोजन में आहार आहार विशेषज्ञ की भूमिका पर टिप्पणी लिखिए। जैसा कि मैंने कहा अभी कि आहार एवं पोषण का इतिहास के बारे में मैंने पढ़ाया था पहले, तो इसमें मैं विशेषज्ञ की क्या भूमिका है आहार नियोजन में, इसके बारे में समझाने वाली हूँ। देखते हैं role of dietitian in meal planning. वास्तव में आहार विशेषज्ञ की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण और विविध प्रकार की है। जी हाँ बच्चों, वास्तव में हम लोग रियल में देखते हैं कि आहार जो है उसकी भूमिका, विशेषज्ञ की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण विधि विविध प्रकार से है। उसे प्रत्येक रोग के व्यक्ति की जगह स्वयं को मानकर विचार विमर्श के पश्चात आहार नियोजन करना पड़ता है। जैसे कि घर में एक गृहिणी है, उसे अगर किसी के प्रति, अगर आपके घर में कोई बीमार व्यक्ति है, उसके रुचि के अनुसार ही आप उसके जैसे, उसकी जैसे रूटीन, उस, उसको जैसे भोजन की आवश्यकता होगी उसी के अनुसार ही आप आहार का नियोजन करेंगे, क्योंकि उसी के अनुसार ही उस व्यक्ति को आप आहार देंगे जिससे उस, उसका स्वास्थ्य ठीक रहे। इसलिए इसमें भी वही कह रहे हैं, विचार विमर्श के पश्चात ही आहार का नियोजन करना पड़ता है। आहार का सफल आयोजन तभी माना जाएगा जब, देखते हैं बच्चों ये क्या कह रहे हैं, जब क्या होगा, रोगी को भोजन स्वेच्छापूर्वक खाने की इच्छा होनी चाहिए। जी हाँ, जब रोगी है उसे खाने की इच्छा होगी तभी वह स्वेच्छापूर्वक खाना खाएगा, तभी वह सफल भोजन माना जाएगा। और नंबर टू है, रोगी को इस आहार द्वारा तृप्ति की अनुभूति होनी चाहिए। जी हाँ, अगर आप जो आहार बनाए हैं रोगी के लिए उससे उसे तृप्ति की अनुभूति होनी चाहिए, उसे अच्छा लगे खाकर कि जो उसके लिए वो आहार नियोजन हुआ है। और नंबर थ्री है, रोगी पर कोई भी अतिरिक्त तनाव एवं आर्थिक भार नहीं पड़ना चाहिए। जी हाँ बच्चों, रोगी पर कोई भी अतिरिक्त तनाव और आर्थिक भार नहीं डालना चाहिए। नंबर फोर है, रोगावस्था में उचित समय में सुधार होना चाहिए। जी हाँ बच्चों, उचित समय में उसके रोग में सुधार होना चाहिए। और सुधार कैसे होता है, अधिकतर तो हमारे आहार से संबंधित होता है। जब हम पूर्ण आहार लेंगे, अच्छे से खान पियन हमारा अच्छा रहेगा तो मेरा स्वास्थ्य भी अच्छा ही रहेगा। अतः इस प्रकार की भूमिका निभाने हेतु आहार शास्त्रज्ञ, जो आहार शास्त्रज्ञ हैं, आहार विशेषज्ञ थे, को रोग एवं रोगी संबंधी निम्नलिखित जानकारियाँ रखना आवश्यक होता है। इनको क्या होता है, आवश्यक होती है सब जानकारियों को रखना अपने पास। जैसे कि देखते हैं, नंबर वन है रोगावस्था भोज्य पदार्थ की ग्रहण क्षमता को प्रभावित करता है। जी हाँ, जो अगर व्यक्ति को कब्ज है, मान लीजिए आपको अतिसार रोग है और आपको हार्ड भोजन अर्थात कठोर कठोर भोजन दिया जाता है, जो आपके आहार जो आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, ग्रहण करने की क्षमता नहीं है, जैसे ही आप खाएंगे वैसे ही आपको वोमिटिंग अर्थात लेटरिन ये सब दिक्कतें, दस्त आना शुरू हो जाएगा। इसलिए आप हल्का खाना ही रोग के अनुसार ही खा सकते हैं। नंबर टू है रूपांतरित अथवा परिष्कृत आहार अतिरिक्त समस्या उत्पन्न करता है। जी हाँ बच्चों, रूपांतरित अथवा परिष्कृत आहार अतिरिक्त समस्या उत्पन्न करता है। जैसा कि मैंने ऊपर बताया, परिष्कृत आहार हमारे लिए समस्या का कारण बनता है। नंबर थ्री है तनाव की स्थिति और डिप्रेशन के कारण भी होता है ऐसा। नंबर टू है प्रश्न हमारा, इसमें तो एटीन दिया है लेकिन मैं पढ़ाने वाली हूँ टू। इस वीडियो के अंतर्गत मैं दूसरा प्रश्न हल करने वाली हूँ। आप सभी से रिक्वेस्ट है बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे मुझे पता चले कि आप सब मुझसे जुड़े हुए हैं। और प्यारे बच्चों देखते हैं हल्का आहार अर्थात लाइट डाइट। जैसे कि आगे देखते हैं हल्का आहार क्या है, इसके बारे में जानते हैं। हल्के आहार का संगठन प्राय सामान्य आहार की भांति होती है। क्या होता है, जब हम सामान्य जैसे खिचड़ी पतले, ये हल्के आहार में आता है। अभी आगे देखते हैं बच्चों, हल्का आहार जैसे सामान्य आहार की भांति होता है। इसके अंतर्गत सरल पाक प्रणालियों का प्रयोग किया जाता है। यह आहार पर्याप्त अथवा उपयुक्त एडिक्यूट डाइट होता है। क्या होता है? एडिक्यूट डाइट होता है। इसके अंतर्गत निम्नलिखित आहार सम्मिलित किए जाते हैं, जैसे कि देख लेते हैं इसके अंतर्गत कौन-कौन से आहार शामिल होते हैं हल्का आहार के, जैसे मट्ठा, क्रीम, दूध से बने पेय पदार्थ। जी हाँ बच्चों, पेय पदार्थ हमारे लिए हल्का आहार ही होता है। और मांस, मछली, मुर्गी ब्रॉयलिंग विधि अथवा भून कर अथवा उबाल कर दिया जाने वाला आहार दिया जाना चाहिए। तलकर कभी भी रोगी को नहीं देना चाहिए। जी हाँ बच्चों, अगर आप मांस, मछली, मुर्गी ये सब भोजन रोगी व्यक्ति अगर डिमांड कर रहा है, मांग रहा है खाने के लिए, तो आप देना चाहते हैं तो उसे भून कर देना कि उसे तेल में तलकर या ज़्यादा उसे तेल में तलकर या नहीं देना चाहिए, जैसे उससे हानि पहुँच सकती है, जैसे कि कब्ज की शिकायत भी हो सकती है उसे, रोगी व्यक्ति को, जब वह हल्का भोजन ग्रहण करता हो तो। नंबर अंडा है आगे नंबर पे, उबाला, पोच्ड अथवा स्क्रैम्बल्ड रूप में दिया जाना चाहिए। जी हाँ बच्चों, अंडा जो है उसे उबाला हुआ हो, पोच्ड हो, ये भी ज़्यादा आमलेट वगैरह बनाकर नहीं देना चाहिए, ये हल्का आहार में नहीं आता है, इसलिए हल्का भोजन ऐसे देना चाहिए रोगी को। और फिर देखते हैं बच्चों, ब्रेड है, ब्रेड सादी अथवा रोस्ट की गई सफ़ेद ब्रेड दी जा सकती है, ये भी तरह हल्का भोजन में आता है और हल्का आहार है। और तृणधान्य यानी बारीक पीसे हुए पोषक तत्वों से पूर्ण अथवा रिफाइंड रूप में दिए जा सकते हैं। सब्जियां, कम रेशे युक्त सब्जियां पका कर देनी चाहिए। सूप है जैसे सब्जियों का ढका हुआ स्वच्छ सूप, मांस का सूप एवं क्रीम सूप दिया जा सकता है हल्का आहार में, अर्थात लाइट डाइट में दिया जा सकता है। पेय पदार्थ, सभी प्रकार के तरल पदार्थ दिए जा सकते हैं, क्योंकि सभी तरल पदार्थ हल्का भोजन होता है, लाइट डाइट होता है। और फल, बीज एवं छिलके रहित फलों का को पका कर दिया जा सकता है। फल पकाकर प्योर के रूप में भी दिया जा सकता है, फलों के रस निकाल कर दिया जा सकता है तथा पका हुआ केला आदि भी दिए जा सकते हैं, किंतु अनानास नहीं देना चाहिए। जी हाँ बच्चों, अनानास बिल्कुल नहीं देना चाहिए अगर आपको डॉक्टर ने बोला है कि इनको हल्का आहार दें तो। और वसा है, मक्खन, तेल और मार्गिन आदि दिए जा सकते हैं। जी हाँ बच्चों, मक्खन, मक्खन में वसा पाया जाता है, फैट पाया जाता है, ये सब दिए जा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं, हल्का ही दिया जाता है। मिठाई, केक, बिस्कुट और सादे पुडिंग आदि दिए जा सकते हैं। आगे वर्जित पदार्थ, जैसे कि क्या हम नहीं दे सकते हैं हल्का भोजन में, हल्का आहार में, अर्थात लाइट डाइट में। अत्यधिक मिर्च मसालेदार भोज्य पदार्थ नहीं दे सकते, शुअर का मांस नहीं दे सकते, सलाद की पत्तियां और टमाटर छोड़कर अन्य सलाद दे सकते हैं। ओ सॉरी बच्चों, सलाद की पत्तियां और टमाटर छोड़कर अन्य सलाद नहीं दे सकते। कच्चे फल, कड़े प-, कड़े प्रकार की सब्जियां, काष्ठ फल, नट्स अर्थात सूखे फल, जैसा कि काष्ठ फल नट्स होता है, सूखे मेवे होते हैं, पेस्ट्रीज आदि नहीं दिए जा सकते हैं। आगे देखते हैं बच्चों, प्रश्न आगे देखते हैं। जैसा कि आप सब, मैं आशा करती हूँ आप सबको समझ में आ रहा होगा। प्रश्न नंबर थ्री है हमारे, वीडियो के अनुसार, और इसमें इसमें प्रश्न ट्वेंटी है। देखते हैं आगे क्या है। बच्चों, जितने भी मैं प्रश्न करवा रही हूँ सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, इसलिए अच्छे से पढ़ें ध्यान से। और देख सकते हैं मैंने जो भी प्रश्न इसमें लिए हैं सब इम्पॉर्टेंट हैं। आगे देखते हैं बच्चों प्रश्न ट्वेंटी, और इसमें वीडियो के अनुसार ये तीसरा प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है, बच्चे का स्तनपान कब व कैसे छुड़ाया जाना चाहिए? जी हाँ बच्चों, अब कुछ लोग तो ऐसे होंगे जो देखते होंगे कि आपके घर में, जैसे कि आपकी भाभी भी हो सकती हैं, आपकी सिस्टर हो सकती हैं, जो स्तनपान बच्चे को करा रही हैं। आप सब ज़्यादा दिन तक स्तनपान नहीं कराने दे दिया जा सकता है। इसलिए बच्चों देखते हैं क्या कहते हैं हमारे लेखक, उनके अनुसार पढ़ते हैं। बच्चे का स्तनपान छुड़ाना। स्तनपान छुड़ाने के लिए शिशु को धीरे धीरे ठोस आहार देने चाहिए। जी हाँ बच्चों, आपको शिशु को धीरे धीरे ठोस आहार देना चाहिए और बोतल, गिलास, कटोरी, चम्मच आदि से दूध पिलाने की क्रिया शुरू करनी चाहिए, जिससे शिशु माता का दूध छोड़ देता है। अगर हम उसे पूर्ण रूप से आहार देते रहेंगे, जैसे हल्का हल्का ठोस पदार्थ देते रहेंगे और ग्लास के द्वारा दूध पिलाते रहेंगे, तो वह बच्चा माँ के दूध के लिए जिद नहीं करेगा, क्योंकि उसका पेट भरा हुआ रहेगा। इसलिए इस कार्य को संपन्न करने में छः माह से एक वर्ष का समय लग जाता है। जी हाँ बच्चों, इस कार्य को पूरा करने में कितने समय लगते हैं? छः माह से एक वर्ष तक लग जाता है। इसलिए इसे दूध छुड़ाने का काल भी कहा जाता है, वीमिंग पीरियड कहा जाता है। जैसे अधिकतर माताएं स्तनपान कराने के साथ साथ छठे माह से, जी हाँ बच्चों, कुछ आज के न्यू पीढ़ी की औरतें हैं जो छः माह के से 120 मिली से 150 मिली, ओ सॉरी बच्चों, छठे माह से शिशु को अन्य आहार देना प्रारंभ कर देती हैं। शिशु के लिए तरल पदार्थ का आवश्यक मात्रा 120 मिली से 150 मिली प्रति किलोग्राम शरीर के भार के हिसाब से होती है। तीन से चार महीने के बच्चे के, तीन से चार महीने की आयु में शिशु का औसत भार पाँच से फाइव, ओ, पाँच पॉइंट पाँच किलोग्राम तक होता है, अर्थात साढ़े पाँच किलोग्राम तक बच्चे का भार हो जाता है। किस माह तक? तीन से चार माह तक। और तथा शिशु की कैलोरी की मात्रा जो होती है वह 500 से 600 प्रतिदिन होती है। इस हिसाब से उसकी जो कैलोरी की मात्रा होगी वह 500 से 600 प्रतिदिन होती रहेगी। शिशु की इस आयु में माता के दूध से इतनी मात्रा में कैलोरी प्राप्त नहीं हो पाती है। जी हाँ बच्चों, जैसे जैसे शिशु का विकास होता है, जैसे जैसे वह शिशु बढ़ता है, उसे कैलोरी की मात्रा अधिक होने होती है।
उससे कैलोरी की अधिक आवश्यकता होने लगती है, जिससे माँ के दूध से उतना आवश्यकता पूरी नहीं हो पाती। इस कारण शिशु अन्य प्रकार के आहार देना आवश्यक होता है। शिशु को इसीलिए अन्य प्रकार के आहार देना आवश्यक होता है। और डॉक्टर भी बोलते हैं छः महीने के बाद बच्चे को दाल का पानी और ऊपर से कुछ आहार दे सकते हैं। शिशु को ठोस आहार देने के लिए चावल, दाल, अंडे, हरी सब्जी, उबाली मछली आदि देनी चाहिए। जी हाँ बच्चों, शिशु को उबाली मछली, अंडे, हरी सब्जियाँ ये सब दी जा सकती हैं। प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन है बच्चों, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आप सबके लाइफ में भी काम देगा और आप सबके पेपर में भी अच्छा रहेगा। देखते हैं बच्चों प्रश्न क्या कह रहा है, नली द्वारा पोषण किन परिस्थितियों में दिया जाता है। बच्चों अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नहीं तो वीडियो ख़त्म होने के बाद आप सब भूल जाते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्यारे बच्चों आप सब अच्छे से पढ़ें। नली द्वारा पोषण किन परिस्थितियों में दिया जाता है, आगे देखते हैं। जब रोगी को शारीरिक कष्ट अधिक होता है, जी हाँ बच्चों, जब रोगी व्यक्ति होता है उसको शारीरिक कष्ट बहुत अधिक हो जाता है तथा किसी कारणवश रोगी मुंह के द्वारा नरम या तरल भोजन ग्रहण नहीं कर पाता है और उसके मुंह में कोई कारण हो सकता है या बहुत, जैसे आप सब देखते होंगे, जानते हैं इतना कि आप सब इतने एक्सपर्ट हो चुके हैं, बी ए सेकेंड ईयर में हैं यार, तो इतना तो पता ही होगा कि किस स्थिति में हम नली द्वारा पोषण देते हैं। आगे देखते हैं, तो आशा करती हूँ इतना ज़्यादा विस्तार से समझाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मैं एक बार ऐसे रिवीजन करवा देती हूँ। तरल भोजन ग्रहण करने में असमर्थ हो जाता है तब नलिका द्वारा, विशेषकर आमाशय नली के द्वारा उसे भोजन दिया जाता है। नली द्वारा आहार देने के लिए तीन से चार मिलीलीटर व्यास की पतली पॉलीथीन की नली पर तरल पैराफिन अथवा जैतून का तेल लगाकर उसे चिकना कर दिया जाता है। फिर धीरे-धीरे उस नली को नाक के द्वारा प्रवेश कराया जाता है। जब नली आठ तक पहुंच जाती है तो रोगी को ठसका लगता है, रोगी अचानक से ठसका लगता है, वो एक्टिवेट ऐसे करता है, एक्शन करता है कि वो हिलता डुलता है जैसे अचानक से। आप सब उस समय यह माना जाता है कि नली फेरिक्स तक पहुंच चुकी है। इसके पश्चात नली को अमाशय में उतारा जाता है। नली को दो दिन में एक बार निकालकर उबालकर धोकर अमाशय में प्रवेश कराना उचित रहता है। नली द्वारा आहार से लाभ क्या है देखते हैं बच्चों। नली द्वारा आहार देने से निम्नलिखित लाभ हैं। नंबर वन है, आप सब इतना लिखना जरूर पेपर में, जैसे कि अभी आपसे पूछ लिया जाए नली द्वारा आहार देने से कौन कौन से लाभ हैं, तो आप इतना हेडिंग डाल के इतना लिख सकते हैं, नली द्वारा आहार देने से निम्नलिखित लाभ हैं। फिर उसके बाद आप हेडिंग डाल सकते हैं, जैसे नंबर वन है, तरल पदार्थ सुरक्षित रूप से दिए जा सकते हैं। और नंबर टू है, पर्याप्त भोजन देने से देने में सरलता होती है। और जिन दवाइयों या भोजन को रोगी पसंद नहीं करता उसको बिना किसी समस्या के दिया जा सकता है। नंबर फोर है, आमाशय के पदार्थ को समय समय पर निकालकर सही वस्तु स्थिति जानी जा, जा सकती है। नली द्वारा पोषण से अंतःशिराय पोषण के समय होने वाले खतरों से बचा जा सकता है। आशा करती हूँ बच्चों आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, कर दें। और आप सभी का दिन शुभ हो। जय माता रानी। Bye bye.